नमस्कार साथियों, न्यू Direction Classes 2.0 में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज हम पढ़ने वाले हैं Haryana Current Affairs 2022 के बारे में। यह इस सीरीज़ का छठा पार्ट है जिसमें हम Haryana Current Affairs से संबंधित अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एक सौ चौंतीस ए के बजाय हरियाणा में अब किस योजना के तहत बच्चों को दाखिले दिए जाएँगे? ऑप्शन है हमारे बंधन योजना, चिराग योजना, बाल विकास योजना या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें साथियों एक सौ चौंतीस ए के बजाय हरियाणा में निजी स्कूलों में दाखिला लेने के जो इच्छुक विद्यार्थी थे, जो आर्थिक रूप से कमज़ोर थे, ई डब्ल्यू एस के अंतर्गत आते थे, तो उन विद्यार्थियों का दाखिला अब चिराग योजना के तहत करवाया जाएगा। कौन सी योजना के तहत? चिराग योजना के तहत। और यह योजना साथियों राजकीय स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए ही मान्य है, जो दूसरी से दूसरी से बारहवीं तक ही लागू रहेगी। ठीक है। और इस योजना के तहत साथियों एक लाख एक लाख अस्सी हजार हजार रुपये से कम आय वाले परिवार के बच्चों को दाखिला दिया जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखना, जिस जिसकी इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम है उनको एक सौ चौंतीस ए के बजाय चिराग योजना के तहत निजी स्कूल यानी प्राइवेट स्कूलों में दाखिला दिया जाएगा। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा सरकार ने कितने खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया? तीस, बयालीस, बावन या बाईस? तो साथियों हरियाणा सरकार ने चार वर्षों बाद बावन खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया, भीम अवार्ड से सम्मानित किया। और साथियों इन बावन खिलाड़ियों में तैंतीस पुरुष खिलाड़ी हैं और उन्नीस महिला खिलाड़ी महिला खिलाड़ी शामिल है। और अवार्ड्स कार्यक्रम का आयोजित पंचकूला में किया गया, पंचकूला में किया गया। और ये अवार्ड हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय द्वारा।
बंडारू दत्तात्रेय द्वारा प्रदान किए गए। और भीम अवार्ड के अंतर्गत साथियों पाँच लाख रुपए नगद, पाँच लाख रुपए की नगद राशि और साथ ही साथ भीम की मूर्ति, भीम की मूर्ति प्रदान की गई। और इसके अलावा भीम अवार्ड पुरस्कार विजेता को प्रति माह प्रति माह पाँच हज़ार रुपये की राशि पेंशन के तौर पर दी जाएगी। तो ये था भीम अवार्ड से संबंधित बावन खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। Question number third, Haryana police web portal पर किस प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया गया? ऑप्शन है हमारे ई सेवा प्लेटफॉर्म, ई श्रद्धांजलि प्लेटफॉर्म, मदद प्लेटफॉर्म या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से साथियों हरियाणा पुलिस वेब पोर्टल पर ई श्रद्धांजलि प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया गया और इसका शुभारंभ हरियाणा के डीजीपी पी के अग्रवाल द्वारा किया गया। किसके द्वारा? पी के अग्रवाल द्वारा। और इस प्लेटफॉर्म के अंतर्गत प्रदेश के आम नागरिक भी, आम नागरिक भी हरियाणा पुलिस के बहादुर सैनिकों और 1966 से अब तक अब तक शहीद हुए जवानों को, शहीद हुए जवानों को ऑनलाइन माध्यम से श्रद्धांजलि दे सकते हैं, श्रद्धांजलि दे पाएंगे। ठीक है। और अगर हम बात करें अन्य तथ्यों की, हरियाणा पुलिस से संबंधित अन्य तथ्यों की, तो साथियों हरियाणा में हरियाणा में हांसी पुलिस को, हांसी पुलिस को इनके द्वारा इनके द्वारा तैयार की गई एक मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है इन्वेस्टिगेशन ऐप, इन्वेस्टिगेशन गेशन ऐप, इसमें पूरे देश में तीसरा स्थान तीसरा स्थान मिला है।
तो हस, हांसी पुलिस द्वारा इन्वेस्टिगेशन ऐप तैयार की गई जिसमें इसको तीसरा स्थान मिला। और यह ऐप किसके द्वारा तैयार की गई मुख्य रूप से? हांसी पुलिस अधीक्षक नीतिका गहलोत, नीतिका गहलोत द्वारा यह तैयार की गई। और अगर हम अन्य तथ्यों की बात करें हरियाणा पुलिस से संबंधित, तो हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा पुलिस अकादमी मधुबन से, हरियाणा पुलिस अकादमी अकादमी मधुबन से नशा मुक्ति, नशा मुक्ति हरियाणा मिशन की शुरुआत की, हरियाणा मिशन की शुरुआत की। ठीक है। और साथ ही साथ हरियाणा ने, हरियाणा पुलिस ने अपराधियों पर नज़र रखने के लिए eagle app, eagle app, app launch किया। हरियाणा पुलिस ने अपराधियों पर नज़र रखने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? ईगल ऐप। ठीक है, अपराधियों पर नज़र रखने हेतु हरियाणा पुलिस ने ईगल ऐप लॉन्च किया। तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, इसमें हमें, हमने हरियाणा पुलिस से संबंधित सभी जानकारियों को डिस्कस किया है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। किस देश की तकनीक द्वारा हरियाणा सेम वाले गांव में पानी को पीने योग्य बनाएगा? तो साथियों हरियाणा इजरायली तकनीक द्वारा, यानी इजराइल देश की तकनीक से हरियाणा में सेम वाले गांव में पीने योग्य पानी बनाएगा। और इसके अंतर्गत साथियों हरियाणा सरकार और इजराइल ने क्षमता निर्माण, क्षमता निर्माण और एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन में एक संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किए, संयुक्त घोषणा पर हस्ताक्षर किए। तो इस बात को भी ध्यान रखना। और अगर हम इससे संबंधित अन्य तथ्यों की बात करें तो हरियाणा में जल संरक्षण के लिए, जल संरक्षण हेतु पंचकूला में पंचकूला में सुजल सुजल नामक पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया गया। प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। कहाँ? पंचकूला में जल संरक्षण से संबंधित सुजल। ठीक है, तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। कुओर्ताने गेम्स में नीरज चोपड़ा ने पदक जीता, तो इनमें से कौन सा पदक? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या सभी? तो साथियों फिनलैंड में आयोजित कुओर्ताने गेम्स में, कहाँ पे आयोजित हुए ये गेम्स? फिनलैंड में। तो इन खेलों में नीरज चोपड़ा द्वारा स्वर्ण पदक जीता गया। कौन सा पदक? स्वर्ण पदक। और उन्होंने यह पदक छियासी पॉइंट छः नौ मीटर दूर जेवलिन थ्रो करके, इतने मीटर जेवलिन थ्रो करके हासिल किया। ठीक है, और ऐसा करके इन खेलों में नीरज चोपड़ा स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने, पहले भारतीय। और इससे पहले जून महीने में ही पावे नुर्मी नुर्मी गेम्स में नीरज चोपड़ा ने नीरज चोपड़ा ने 89.30 थ्रो फेंककर नेशनल रिकॉर्ड बनाते हुए नेशनल रिकॉर्ड बनाते हुए रजत पदक जीता। कौन सा पदक जीता? रजत पदक। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में कौन सा राज्य पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा? हरियाणा, महाराष्ट्र, कर्नाटक या उड़ीसा? तो साथियों खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में हरियाणा एक सौ सैंतीस पदकों के साथ पदकों के साथ प्रथम स्थान पर रहा, जिनमें से बावन गोल्ड मेडल, उनतालीस सिल्वर और छियालीस ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। ठीक है, और इसी के साथ साथ 125 पदकों के साथ महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर, दूसरे स्थान पर रहा। ठीक है, सेकंड स्थान पर कौन रहा? महाराष्ट्र। और 67 मेडल्स के साथ कर्नाटक थर्ड स्थान पर रहा। और खेलो इंडिया यूथ गेम में हरियाणा के गोल्ड मेडल विजेताओं को हरियाणा सरकार द्वारा एक लाख रुपए की, कितनी? गोल्ड पदक विजेता को एक लाख रुपए, एक लाख रुपए की राशि। और सिल्वर, सिल्वर मेडल विजेताओं को साठ हजार रुपये और ब्रॉन्ज मेडल विजेताओं को चालीस हजार रुपये रुपए की राशि प्रदान की गई। और इसी के साथ साथ खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में पहला स्वर्ण पदक, यानी, यानी इन खेलों में पहला गोल्ड मेडल जीतने वाली खिलाड़ी काजोल सरगर, जो महज 16 वर्षीय खिलाड़ी है। इन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में पहला गोल्ड मेडल जीता और इस खिलाड़ी का संबंध महाराष्ट्र से है। महाराष्ट्र की है यह खिलाड़ी जिन्होंने पहला गोल्ड मेडल जीता। और किस खेल में? वेट लिफ्टिंग में। वेट लिफ्टिंग में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता। तो ये था हमारा क्वेश्चन। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा मुख्यमंत्री सरकारी आवास का नाम क्या रखा गया? संत गोरखनाथ कुटीर, संत नानक कुटीर, संत रविदास कुटीर या संत कबीर दास कुटीर? तो साथियों, रोहतक में आयोजित राज्य स्तरीय संत कबीर दास जयंती समारोह पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने मुख्यमंत्री आवास का नाम संत कबीरदास कुटीर के नाम पर रखने की घोषणा की। तो हमारा उत्तर है ये संत कबीरदास कुटीर। और इसी अवसर पर राज्य सरकार द्वारा संत महापुरुष विचार सम्मान, संत महापुरुष विचार सम्मान और, और प्रसार योजना शुरू की गई। ठीक है, इस अवसर पर संत महापुरुष विचार सम्मान और प्रसार योजना शुरू की गई, जिसके अंतर्गत राज्य स्तर पर संतों और महापुरुषों की जयंती पर सम्मेलन या कार्यक्रम किए जाएंगे। तो ये था हमारा क्वेश्चन। तो हरियाणा मुख्यमंत्री सरकारी आवास का नाम अब संत कबीर दास कुटीर रख दिया गया है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा की किस 105 वर्षीय महिला ने 100 मीटर दौड़ में नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया? रमाबाई, हरभाई, संतोष देवी, केलो देवी। तो साथियों इनमें से रमाबाई ने, जिसकी उम्र 105 वर्ष की है, 100 मीटर दौड़ में नया नेशनल रिकॉर्ड बनाया। इसने, रमाबाई ने, और इसका संबंध चरखी दादरी से है। और इन्होंने 200 मीटर दौड़ चौहत्तर पॉइंट सात पाँच सेकंड में और 100 मीटर दौड़ चौवालीस पॉइंट चार पाँच सेकंड में सेकंड में दौड़कर पंजाब की बुजुर्ग एथलीट जिसका नाम है मान कौर, अब इसका देहांत हो चुका है, उसका रिकॉर्ड तोड़ा। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अलमाटी में आयोजित विश्व कुश्ती रैंकिंग सीरीज में बजरंग पुनिया ने पदक जीता। तो कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक या ये सभी? तो साथियों अलमाटी में, जो कि कजाकिस्तान में है, यहाँ पर आयोजित विश्व कुश्ती रैंकिंग सीरीज में बजरंग पुनिया ने रजत पदक, सॉरी कांस्य पदक, कौन सा पदक जीता? कांस्य पदक जीता। और वहीं अगर हम बात करें अलमाटी में आयोजित विश्व कुश्ती रैंकिंग सीरीज में सरिता मोर की, सरिता मोर, तो इन्होंने 59 केजी में गोल्ड मेडल जीता। ठीक है, और साथ ही सु-, अ, सुरीता मोर का संबंध, सुरीता मोर का संबंध हरियाणा के सोनीपत जिले से है। और अगर हम बात करें बोलाट तुर्लिक, ये तुर्लिक है, तुर्लिखानोव कप कुश्ती प्रतियोगिता, बोलाट तुर्लिक खानो कप कुश्ती प्रतियोगिता में साक्षी मलिक ने स्वर्ण पदक पदक जीतकर देश का नाम रोशन किया है और इन्होंने यह पदक बासठ के जी में जीता है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किसे हरियाणा भूषण 2022 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है हमारे अनित, डॉक्टर मुकेश अग्रवाल, राम अवतार तायल या धनपत सिंह। तो साथियों इनमें से अनित नहीं, अनीता, अनीता को, अनित ने यहाँ पे अनीता को हरियाणा भूषण 2022 से सम्मानित किया गया है। किसको? अनीता को। और यह साथियों करनाल जिले के राजकीय माध्यमिक स्कूल में, राजकीय माध्यमिक स्कूल में हिंदी की अध्यापिका है, जिसको हरियाणा भूषण 2022 से सम्मानित किया गया है। और वहीं अगर हम बात करें डॉक्टर मुकेश अग्रवाल की, तो इनको साथियों हरियाणा रेड क्रॉस का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। हरियाणा रेड क्रॉस का नया महासचिव, क्या महासचिव नियुक्त किया गया है। और अगर हम बात करें राम अवतार तायल की, राम अवतार तायल, तो इसको साथियों हरियाणा प्रदेश व्यापार मंडल का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। क्या? हरियाणा प्रदेश व्यापार मंडल मंडल का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। और अगर हम बात करें धनपत सिंह की, तो साथियों यह हरियाणा के राज्य चुनाव आयुक्त है। हरियाणा क्या है? राज्य चुनाव आयुक्त। और इनसे संबंधित अगर हम अन्य तथ्य की बात करें तो हरियाणा बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष, हरियाणा बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष को।
चुना गया है? तो वो है मेजर सत्यपाल सिंधु। ठीक है, तो मेजर सत्यपाल सिंधु क्या है? हरियाणा बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। पीपीपी मॉडल पर पहला अत्याधुनिक बस टर्मिनल हरियाणा के किस शहर में बनाया जा रहा है? ऑप्शन है हमारे फरीदाबाद, भिवानी, गुरुग्राम या कुरुक्षेत्र। तो साथियों पीपीपी मॉडल पर पहला अत्याधुनिक बस टर्मिनल हरियाणा के फरीदाबाद जिले में बनाया जा रहा है, जो फरीदाबाद एनआईटी में चार एकड़ भूमि पर बनाया जाएगा। ठीक है, और अगर हम बात करें साथियों भिवानी ज़िले की, तो भिवानी ज़िले के भीम स्टेडियम में, भीम स्टेडियम में 21 जून 2022 को राज्य स्तरीय आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। कौन सा? आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। योग दिवस का आयोजन किया गया कहाँ पे? भिवानी में। और इस योग दिवस के अवसर पर हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने आयुष विभाग के तीन सौ सैंतीस, कितने? तीन सौ सैंतीस Ayush health and wellness centre का शुभारंभ किया गया। Ayush health and wellness centre का शुभारंभ किया। और वहीं अगर बात करें हम गुरुग्राम ज़िले को लेकर, तो गुरुग्राम के मानेसर में मारुति सुजुकी द्वारा, मारुति सुजुकी द्वारा एशिया का सबसे बड़ा 20 मेगावाट का सोलर प्लांट लगाया गया। एशिया का सबसे बड़ा कितने मेगावाट का? 20 मेगावाट का। क्या लगाया गया? Solar plant.
कहाँ पर? मानेसर में। और वहीं अगर हम बात करें कुरुक्षेत्र जिले को लेकर, तो साथियों कुरुक्षेत्र में भगवान श्री कृष्ण के, भगवान श्री कृष्ण के विराट स्वरूप का लोकार्पण किया गया। इसका विराट स्वरूप का लोकार्पण किया गया कहाँ पर? कुरुक्षेत्र में। और इसके शिल्पकार कौन है? इसके शिल्पकार है डॉक्टर राम सुतार। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। देश में एनडीए परीक्षा पास करने वाली देश की पहली लड़की कौन बनी? काजोल सरगर, सनन ढाका, सोनू फोगाट या सविता पुनिया? तो साथियों देश की एनडीए परीक्षा पास करने वाली पहली लड़की सनन ढाका। कौन बनी? सनन ढाका बनी। और इसका संबंध हरियाणा के रोहतक जिले से है और इसकी आयु महज उन्नीस वर्ष की है। और साथियों सनन ढाका लड़कियों में पहले स्थान पर और ओवरऑल पूरे देश में इसका दसवां रैंक आया है। लड़कियों में इसका पहला स्थान है, लेकिन देश में लड़के और लड़कियों में इसका कौन सा रैंक रहा? दसवां रैंक रहा। और अगर हम बात करें काजोल सरगर की, तो इसने खेलो खेलो इंडिया यूथ गेम में, यूथ गेम्स में पहला गोल्ड मेडल हासिल किया और इसका संबंध महाराष्ट्र से है। कहाँ से है? महाराष्ट्र। और वेट लिफ्टिंग में इसने यह गोल्ड मेडल हासिल किया। इसमें वेट लिफ्टिंग और इसकी आयु महज सोलह वर्ष की है। और साथियों अगर हम बात करें सोनू फोगाट की, तो साथियों हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने सोनू फोगाट द्वारा लिखित पुस्तक जिसका नाम है अष्टांग, अष्टांग योग का विमोचन किया। किसके द्वारा किया गया विमोचन? सीएम मनोहर लाल खट्टर द्वारा। और यह पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? सोनू फोगाट द्वारा। और अगर हम बात करें सविता पुनिया की, तो साथियों यह इंडिया हॉकी टीम की कप्तान है और टीम में यह गोलकीपर है।
और साथ ही इसका संबंध हरियाणा के सिरसा जिले से है। और 2018 में इसको अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। 2018 में अर्जुन अवार्ड। और इसको हरियाणा सरकार द्वारा भीम अवार्ड भी दिया जा चुका है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। निम्न में से किसे पशुधन को बढ़ावा देने हेतु सर्वश्रेष्ठ सम्मान मिला है? हरियाणा अश्व अनुसंधान, हरियाणा कृषि अनुसंधान, हरियाणा पशुधन विकास बोर्ड या हरियाणा राजकीय पशु विभाग। तो साथियों, इनमें से पशुधन को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा पशुधन विकास बोर्ड, हरियाणा पशुधन विकास बोर्ड को सर्वश्रेष्ठ सम्मान से सम्मानित किया गया है। और अगर ये क्वेश्चन आपके लिए हरियाणा अश्व अनुसंधान कहाँ पे है और हरियाणा कृषि अनुसंधान किस ज़िले में स्थित है, तो ये आप कमेंट में बता सकते हो। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा के किस गांव ने 10 मिनट में एक बारह सौ पौधे लगाकर Guinness book of world record में नाम दर्ज कराया है? गांव धारण, मानेसर, गन्नौर या बेरी। तो साथियों, गांव धारण ने 10 मिनट में 1200 पौधे लगाकर Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है और यह गांव हरियाणा के रेवाड़ी ज़िले में पड़ता है। और इस गांव के डेढ़ सौ परिवारों ने डेढ़ सौ परिवारों के लगभग 300 से अधिक लोगों ने एक साथ 10 मिनट में 1200 पौधे लगाकर Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज करवाया है। और अगर हम बात करें मानेसर की, हम पहले भी इसके बारे में पढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर मारुति सुजुकी ने एशिया का सबसे बड़ा 20 मेगावाट का सोलर प्लांट, कितने मेगावाट का? 20 मेगावाट का सोलर प्लांट लगाया है। और अगर हम बात करें गन्नौर की, तो यह सोनीपत ज़िले में पड़ता है, सोनीपत में। और यहाँ पर देश की सबसे बड़ी सब्जी एवं फल मंडी, यानी देश की है, किसकी है? देश की सबसे बड़ी सब्जी एवं फल मंडी बनाई जा रही है।
ठीक है, तो वहीं अगर हम बात करें गांव बेरी की, तो यह हरियाणा के झज्जर जिले में है और इस गांव में स्थित श्री माता भीमेश्वरी जो प्रसिद्ध मंदिर है, भीमेश्वरी देवी मंदिर, इस मंदिर को अब हरियाणा सरकार ने अपने नियंत्रण में नियंत्रण में ले लिया है। ठीक है, तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति राज्यसभा का सांसद बना है? कृष्णलाल पंवार, कुलदीप बिश्नोई, नैना चौटाला या अशोक तंवर। तो साथियों, हरियाणा के हाल ही में दो व्यक्ति दो व्यक्ति राज्यसभा के सांसद बने हैं, जिनमें से एक है कृष्णलाल पंवार और दूसरा है कार्तिकेय शर्मा। कृष्णलाल पंवार और कार्तिकेय शर्मा हरियाणा से राज्यसभा का सांसद चुने गए हैं। और कृष्णलाल पंवार का संबंध हरियाणा के पानीपत जिले से है और ये हरियाणा से हरियाणा के अंबाला जिले से संबंध रखते हैं। और अगर हम बात करें हरियाणा में राज्यसभा की सीटों की संख्या कितनी है, राज्यसभा की सीट कितनी है? पाँच। और लोकसभा की सीटें दस और विधानसभा नब्बे सीटें। और अगर हम बात करें अन्य तथ्य की, तो हरियाणा राज्य चुनाव आयोग ने हरियाणा राज्य चुनाव आयोग ने गौरी श्योरण गौरी श्योरण चौराण और अमित सरोहा को आगामी चुनाव के लिए यूथ आइकन बनाया है, यूथ आइकन बनाया है। इन बातों का आप ध्यान रखना, महत्वपूर्ण सवाल है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हाल ही में हरियाणा में शुरू किया गया पायलट प्रोजेक्ट संबंधित है सोलर वाटर पंप से, जल संचय से, जल संरक्षण से या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों, हरियाणा में शुरू किया गया पायलट प्रोजेक्ट जल संरक्षण से संबंधित है और इसके अंतर्गत सुजल नामक सुजल नामक प्रोजेक्ट शुरू किया गया था। प्रोजेक्ट शुरू किया गया है और यह प्रोजेक्ट हरियाणा के पंचकूला ज़िले से शुरू किया गया। पंचकूला ज़िले से शुरू किया गया सीएम मनोहर लाल खट्टर द्वारा। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा के किस रेलवे स्टेशन को वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन के रूप में स्थापित किया जाएगा? या फिर रूप आएगा, रूप में स्थापित किया जाएगा। करनाल, हिसार, फरीदाबाद या गुरुग्राम। तो साथियों, करनाल के रेलवे स्टेशन को वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन के रूप में स्थापित किया जाएगा और इस रेलवे स्टेशन पर सभी प्रकार की सुविधाएँ प्रदान की जाएगी। इसको एयर कंडीशनर बनाया जाएगा, शॉपिंग मॉल यहाँ पर स्थापित किए जाएंगे और अन्य प्रकार की जो सुविधाएं होती है सब प्रकार की सुविधाएं यहाँ पर उपलब्ध करवाई जाएगी। और इससे संबंधित अगर हम बात करें देश के स्तर पर तो भोपाल, भोपाल में रानी कमलापति रेलवे स्टेशन, इस स्टेशन को पीपी मॉडल के तहत, पीपीपी मॉडल के तहत देश का पहला, देश का पहला रेलवे स्टेशन बनाया गया है। और साथ ही अगर हम बात करें हिसार की, तो यहाँ पर प्रदेश की पहली, पहली F S S A I, F S S A, F S S A से आई प्रमाणित दूध टेस्टिंग लेबोरेटरी बनाई जा रही है। ठीक है, तो कहाँ पे? हिसार में F S S A I से प्रमाणित दूध की टेस्टिंग हेतु लेबोरेटरी बनाई जा रही है। और अगर हम बात करें फरीदाबाद और गुरुगांव की, इन दोनों शहरों को मॉडल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी शहर बनाया जाएगा। मॉडल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मोबिलिटी शहर बनाया जाएगा। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा सरकार द्वारा एशियन और कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए क्वालिफाइंग करने वाले खिलाड़ियों को नौकरी के लिए कितने रुपए दिए जाएंगे? तो साथियों, हरियाणा सरकार द्वारा एशियन और कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए क्वालिफाइंग करने वाले खिलाड़ियों को तैयारी करने के लिए ढाई लाख रुपए दिए जाएंगे। और वहीं सरकार ओलंपिक के लिए चयनित होने वाले खिलाड़ियों को तैयारी के लिए पाँच पाँच लाख रुपए प्रदान करेगी। कितने कितने रुपए? पाँच पाँच लाख ओलंपिक के लिए। ओलंपिक के लिए कितने रुपए देगी? पाँच लाख रुपए। और वहीं खेलो इंडिया यूथ गेम्स में गोल्ड मेडल लाने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए दिए गए हरियाणा सरकार द्वारा? एक लाख रुपए। खेलो इंडिया यूथ गेम में गोल्ड मेडल लाने वाले को एक लाख रुपये दिए गए। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। कैच the rain अभियान किस जिले से संबंधित है? कुरुक्षेत्र, पंचकूला, महेंद्रगढ़ या मेवात? तो साथियों, कैच the rain अभियान हरियाणा के कुरुक्षेत्र जिले से संबंधित है और इस अभियान के तहत पांच अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों को पांच अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ। किस हरियाणवी महिला को पावरफुल वुमेन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? प्रियंका सौरभ, राधिका, हिमान्या या उन्नति हुड्डा? तो साथियों, इनमें से प्रियंका सौरभ को प्रियंका सौरभ को पावरफुल वुमेन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और वहीं अगर हम बात करें राधिका से के बारे में, तो इसने अंडर 23 एशियन चैंपियनशिप में पैंसठ के जी में गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल जीता है। और यह प्रतियोगिता किर्गिस्तान में किर्गिस्तान में आयोजित की गई थी। और राधिका का संबंध पानीपत के इसराना गांव से है। और अगर हम बात करें साथियों हिमान्या की, तो यह हरियाणा कैथल जिले से संबंधित है। इसको जय जयपुर में हरियाणा की ब्रांड फेस।
हरियाणा की ब्रांड फेस बनाया गया है और यह महज तीन वर्ष की, तीन वर्ष की है, ठीक है। और अगर हम बात करें उन्नति हुड्डा की, तो साथियों इसका संबंध हरियाणा के रोहतक ज़िले से है और इन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में महिलाओं की बैडमिंटन एकल प्रतियोगिता में, बैडमिंटन एकल प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता, स्वर्ण पदक जीता है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ। हरियाणा में राज्य स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस किस जिले में मनाया गया? पंचकूला, रोहतक, करनाल या भिवानी? तो साथियों इस क्वेश्चन के बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो यह भिवानी जिले में मनाया आठवां राज्य स्तरीय अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भिवानी के भीम स्टेडियम में, भीम स्टेडियम में। और इस कार्यक्रम का जो थीम था, योग दिवस पर जो थीम था वो था इंसानियत, इंसानियत के लिए योग। इस बात को आप ध्यान रखना, इंसानियत के लिए योग। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा के किस जिले में प्रदेश का पहला एयर प्यूरीफायर टावर लगाया गया है? फरीदाबाद, गुरुग्राम, यमुनानगर या हिसार? तो साथियों हरियाणा में पहला एयर प्यूरीफायर हिसार में लगाया गया है और यह प्यूरीफायर चंडीगढ़, चंडीगढ़ की तर्ज पर, पर लगाया गया है, ठीक है। तो कहाँ पे? हिसार में। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हरियाणा में शिक्षकों को स्किल डेवलपमेंट प्रदान करने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई? शिक्षक मिशन हरियाणा, शिक्षक निर्माण हरियाणा, निपुण हरियाणा मिशन या इनमें से कोई नहीं? तो साथियों हरियाणा में शिक्षकों को स्किल डेवलपमेंट प्रदान करने के लिए निपुण हरियाणा मिशन योजना की शुरुआत की गई है। निपुण हरियाणा मिशन योजना की शुरुआत की गई है, इस बात का आप ध्यान रखना। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। एमएसएमई राष्ट्रीय अवार्ड में हरियाणा को कौन सा स्थान मिला? पहला, तीसरा, पांचवा या सातवां? तो साथियों एमएसएमई राष्ट्रीय अवार्ड में हरियाणा को तीसरा स्थान मिला और यह अवार्ड हरियाणा, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला, दुष्यंत चौटाला को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा प्रदान किया गया। ठीक है साथियों, ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। आशा करता हूँ आपको थोड़ा बहुत समझ में आया। तो तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।